हम लोग कोशिश करेगा ये कोशिश करेगा कि हम लोग सेफ्टी लेकर हम लोग पहले अगर गाड़ी भी आ रहा है हम लोग चेक करना चाहिए, देखेगा हाँ गाड़ी शायद गाड़ी वो मोबाइल के अंदर देखता है, उनको नजर नहीं आया, तुम इधर गया गाड़ी तुमको सेफ्टी, तुम्हारा जिंदगी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई।
तो कहते हैं कि सऊदी अरब में कफ़ील अच्छा नहीं होता। मैं खुद बोलता हूँ कि कफ़ील पे कभी भी भरोसा मत किया कीजिए, कफ़ील या मैडम अच्छी नहीं होती। सऊदी पे भरोसा ही नहीं कर सकते क्योंकि सऊदी अपने आ, अपने फैमिली वाले अपने बाप के भी नहीं होते। तो ऐसा नहीं है, कुछ कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जो हमें मजबूर कर देते हैं वीडियो बनाने पे। आज से एक हफ़्ता दस दिन पहले मैंने एक वीडियो शेयर की थी कि एक सऊदी की मैडम जो कि वहाँ पे हमारे इंडियन ड्राइवर भाई हैं, सैवी भाई, हमारे अपने दोस्त हैं, उनसे बातचीत होती रहती है और वो ख़ास लुधियाना पंजाब के, तो उनकी मैडम ने ड्राइवर के माँ बाप को बुलाया उमरा हज के वीज़ा पे माशाअल्लाह, और रखा होटल में और फैमिली, रॉयल फैमिली की तरह उनको नवाजा। ठीक है, आपने वो वीडियो देखी है क्या? यहाँ पे वीडियो या आई बटन में वीडियो आ रहा होगा, जाकर देखना, कमेंट ज़रूर करना। माशाअल्लाह बहुत अच्छा लगा मुझे, तो मैंने आपको बताया। तो अभी एक पोस्ट बहुत वायरल हो रहा है, शायद आपने देखा होगा, उस पोस्ट पे आपने कमेंट भी किया होगा, उस पोस्ट को आपने तीन साल पहले देखा होगा, समझ रहे हो ना। अब मैंने आपका जो आपने थंबनेल पे देखा है, ये बात तीन साल पहले की है, लेकिन तीन साल पहले हम तो थे नहीं। अब ये जो पोस्ट वायरल हो रहा था, मैं कहा यार आप लोगों को शेयर करते हैं, कुछ अच्छी चीज़ है तो शेयर करते हैं। तभी ये जो आपके सामने जो चल रहा है, यहाँ पे यहाँ पे लिखा है मेरा नाम आदिल है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है मेरा नाम आदिल अली है और मेरे साथ पोज देने वाला, यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ोटो में, ये जो है ये कफ़ील है इनका, ये ड्राइवर है और ये कफ़ील है। तो ये पोज देने वाला मेरा कफ़ील अली असीरी है, अल असीरी है। एक बीमारी के कारण मेरे शरीर में खून में गंभीर बीमारी हो गई, ठीक है, जिसके से मेरा खून कम में कमी हो गया। तो जब मेरे कफ़ील को यह पता लगा कि मुझे को प्रॉब्लम है, तो उन्होंने मुझे आभा के बड़े अस्पताल में भर्ती कराया और एक बच्चे की तरह मेरा देखभाल किया। पिछले तीन रातों से मेरे साथ यहीं पर हैं। तो आपके सामने आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये आदिल भाई और ये इनका कफ़ील। तो ये स्टोरी बहुत पुराना है, तीन साल पहले का है, तो आप लोगों ने देखा भी होगा, शेयर भी किया होगा। तो ये सऊदी का कफ़ील है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, हालांकि मैं ये भी जिक्र करता हूँ आप लोगों को कि देखो सऊदी अरब में लगभग 99.9% में एक आध परसेंट कहीं से बचे खुचे लोग हैं जो अच्छे होते हैं, ठीक है। अभी मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। मेरा अपना कुछ, अपने कुछ नहीं, अपने एक ख़ास दोस्त, ख़ास दोस्त, अभी आपको नहीं बताऊंगा, दुआ कीजिए उसकी फ़्लाइट हो जाए, आजकल में फ़्लाइट है और उसका मैं आपको बताऊंगा। तो मेरे एक ख़ास दोस्त हैं, ख़ास दोस्त फेसबुक से मिले थे ऑनलाइन, उनसे मैं मिला भी हूँ। तो वो जिस सऊदी के पास काम करते थे वो भी उनका कफ़ील भी बहुत बेहतरीन, बहुत ही अच्छा, ठीक है। दोबारा से वो बुला रहा है, तो ऐसा नहीं है, बहुत लोग अच्छे भी होते हैं, लेकिन ये आपकी ईमानदारी पे आता है। सबसे पहली बात, अच्छा कफ़ील, अच्छी मैडम आपको कैसे मिलेगी? आपको सबसे पहले ईमानदार बनना होगा, अच्छे साफ़ सुथरा रहना होगा, अपने आप को पूरा कॉन्फिडेंशियल बनाना होगा, आपको प्रूफ करके बताना होगा कि मैं आपके लायक हर काम कर रहा हूँ, जो आपको पसंद है, जो भी चीज़ है काम से रिलेटेड, मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ। मैं भी सऊदी में था माशाल्लाह, रियाद में, मेरा भी कफ़ील का अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा, मैडम तो खैर लाखों में एक। ऐसा नहीं है कि वो काम नहीं करवाते, इसका मतलब ये नहीं कि लाखों में एक हो गए, काम एनी टाइम करता था, सब कुछ करता था, मुझे कभी किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं हुई, कभी कोई डांट नहीं पड़ा, कभी कोई गाली नहीं सुना, कभी कोई बहस नहीं हुआ, ना मैंने कभी शिकायत का मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आज तक और अभी भी मेरा कफ़ील मुझे हर बात में याद तो करता है, ठीक है। तो भरोसा ही इंसान का सबसे बड़ा, बोलते हैं कि पैसा ही हर चीज़ नहीं हो जाता, भरोसा सबसे बड़ा आपका एक ऐसा हथियार हो जाता है जो आपको अच्छा बनने पर मजबूर करता है, और जो सामने वाला ख़राब है उसको भी मजबूर कर देता है अच्छा बनने पे। अब मैं आपको एग्जांपल और देता हूँ। जब मैं सऊदी में गया, जो मेरा अभी हाल फिलहाल का जो कफ़ील था मेरा, तो उनके बारे में मुझे जो पता लगा कि यार कहाँ आ गए हो, एक नंबर का कंजूस आदमी है, एक नंबर का कंजर आदमी है। तो मुझे नहीं लगा ऐसा कुछ भी, हालांकि मेरा जो सैलरी था अल्हम्दुलिल्लाह सैलरी से ज़्यादा मुझे मिलता था, तो होता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसे ऐसे कफ़ील हैं सऊदी अरब में, अप्रिशिएट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और आप भी अच्छा बनने की कोशिश कीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ध्यान रखिएगा, सऊदी सऊदी ही होता है, लास्ट में बोल रहा हूँ। बहुत शुक्रिया, छोटी सी स्टोरी आपको शेयर किया और ये अच्छा लगा मुझे शेयर करके। शैबी भाई की वीडियो किस किस ने देखी है, उनकी अम्मी अब्बू की वीडियो किस किस ने देखी है, अगर नहीं देखी है तो लास्ट में इंड स्क्रीन पर वीडियो भी आएगा, ख़त्म होगा वीडियो तो वो वीडियो ज़रूर देखना, आप प्लीज़ उसको शेयर करना जी। एक सऊदी की लेडी मैडम ने पूरे इंडिया के लोगों को हिला के रख दिया है, कसम से बताता हूँ, ऐसा पहली बार हुआ है, इससे पहले कभी नहीं हुआ। बहुत शुक्रिया, तो हमें याद रखिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।